साथियों नमस्कार, मैं डॉक्टर नारायण सिंह Krishi Jagran की टीम से और आज मैं हूँ मालती ऑर्चर्ड मनाघेर मुक्तेश्वर Nainital में। दोस्तों आज जो मैं आपके मध्य जानकारी लेकर आया हूँ, आप देख रहे हैं कि यहाँ पर नाशपाती की पैकिंग हो रही है। नाशपाती जो कि पहाड़ों के लिए एक बहुत ही अच्छा फल है और आजीविका का बड़ा अच्छा साधन है। तो आप देख रहे होंगे कि नाशपाती की पैकिंग अभी चल रही है। तो मैं पहले आपको पैकिंग दिखाता हूँ कि किस तरीके से पहले किस तरीके से पैकिंग कर रहे हैं और आपको दिखाता हूँ जो फ्रूट क्वालिटी है। ये देखिए, ये जिसको हम हरी नाशपाती बोल सकते हैं। आप देख सकते हैं कि कितना अच्छा साइज इस नाशपाती का हुआ है और आपको क्लोज मैं दिखा रहा हूँ। और यहाँ पर जैसा कि आप देख सकते हैं कि दो टाइप की वैरायटी यहाँ पर इसकी पैकिंग जो यहाँ के किसान हैं मालती ऑर्चर्ड के वो कर रहे हैं। तो इनसे जानना चाहेंगे कि आप सबसे पहले अपना नाम बताइए।
मेरा नाम कैलाश सिंह है।
ये एक नाशपाती की कौन कौन सी वैरायटी हैं?
और मेनली हमारे यहाँ दो वैरायटीज़ होती है नाशपाती की। एक ये लोकल ककड़िया है जो ज़्यादातर फूड प्रोसेसिंग में यूज़ होती है, लाइक बियर एंड वाइन वगैरह में यूज़ करते हैं इसको। दूसरी जो आप देख रहे हैं ये बड़ी साइज़ वाली, इसको जागनेल बोलते हैं, जो खाने में नॉर्मल फ्रूटिंग में यूज़ होता है, फ्रूट्स वगैरह में यूज़ होता है, लोग खाने में यूज़ करते हैं।
अच्छा, ये जो आपने बताई कि ये टेबल वैरायटी है और एक जो ककड़िया जिसको लोकल में बोला जाता है वो बेसिकली प्रोसेसिंग की वैरायटी है। वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि क्या अंतर है। जो प्रोसेसिंग की वैरायटी आप देख रहे होंगे ये थोड़ी सी लॉन्गर शेप में होती है और जो खाने वाली नाशपाती है ये थोड़ी सी इसका शेप थोड़ा सा गोल है और स्वाद में ये बहुत ही जूसी होती है और बहुत ही अच्छा इसका स्वाद होता है। खासकर गर्मियों में इसको खाया जाता है और आजकल जिस तरीके से प्लांट्स में बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है तो ये नाशपाती बहुत ही शरीर के लिए बहुत ही कारगर साबित होती है, क्योंकि जो नाशपाती के गुण हैं, एक तो इसमें काफ़ी जूस होता है और इस और जूस होता है इसमें, तो इसको खासकर गर्मी से बचने के लिए नाशपाती को लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और देखिए किस तरीके से पैकिंग की जा रही है। तो ये जो आम वाली पेटियां लकड़ी के बॉक्स होते हैं उसमें इनको भेजा जाता है, लेकिन इनका कहना है कि जो जो खाने वाली नाशपाती है, जो जागनेल है, इसको कॉरुगेटेड बॉक्स में ये हल्द्वानी मंडी में भेजते हैं। तो क्या आप बता सकते हैं कि आजकल क्या रेट इसके आपको मिल रहे होंगे?
अभी जो ये लोकल ककड़िया जो ये है, ये अभी 500 से 600 के बीच में पर पेटी जा रहा है। और इसको हम ये जो कागज़ के गत्ते वाली पेटी होती है, हम उसमें इसको पैकिंग कर पैकेजिंग करेंगे इसकी। और उसके जो रेट हैं वो 400 से 500 पर बॉक्स जाता है। ये जो एक किलो इसमें लगभग 15 से 18 किलो के बीच में ये लंबी वाली पेटी होती है, इसका वेट होता है। उसका जो नॉर्मल वेट होता है वो 10 से 12 किलो के आसपास होता है।
साथियों, जैसा बताया कि जो हल्द्वानी मंडी में जो आजकल करंट रेट इन्होंने बताए, लेकिन मुझे फिर भी लगता है कि किसान के लिए जो मार्केटिंग की व्यवस्था है और अच्छी होनी चाहिए और जो बायर हैं वो किसान के द्वार तक पहुंचने चाहिए, जिससे कि किसानों को अच्छा रेट मिलेगा। हल्द्वानी मंडी में भेजा जाता है। हल्द्वानी मंडी के बारे में मैं ज़रूर आपको बताना चाहूँगा कि जब उत्तराखंड यूपी में हुआ करता था तो आज़ादपुर मंडी के बाद हल्द्वानी मंडी का दूसरे नंबर पर नंबर आता था। तो काफ़ी बड़ी सब्जी मंडी हल्द्वानी की है, जिसमें कि पहाड़ की सब्जियाँ, पहाड़ के फ्रूट्स, पहाड़ के ट्रेडिशनल फ्रूट्स बिकते हैं। तो मेनली यहाँ का जो मार्केट है वो हल्द्वानी है। तो नाशपाती की फसल पहाड़ों के लिए बहुत अच्छी हो सकती है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं है, किसी स्प्रे की ज़रूरत नहीं है, प्रूनिंग कटिंग की भी ज़रूरत नाशपाती में नहीं होती है। ज़रूरत इस बात की है कि और अच्छी वैरायटी की नाशपातियाँ पहाड़ के किसानों को मिले, जिससे कि यहाँ का किसान अपने जीवन को सुदृढ़ कर पाए। आज के लिए बस इतना ही। Thank you.